चलिए सर इसके ओपर कुछ कोशन्स भी देखेंगे काफी स्टूडेंट को टेंशन हो रही है के सर कैसे खतम होगा बहुत सारा स्लेबस लग रहा है हमें डेफिनेटली खतम होगा और समय पे ही खतम होगा स्लेबस जादा तो है लेकिन उसके लिए प्रोविजन है बारा तारिक से रेगुलर क्लासिस होगी आपकी बारा या तेरा तारिक से रेगुलर क्लासिस हो जाएगी तो ये प्रोविजन है जिससे की खतम होगा बाकी सबसे बड़ा चेप्टर सेलरी था जो कि हम कर चुके हैं अब बागी हाउस पपटी दो से तीन दिन ऐसे छोटे-छोटे चेप्टर्स है चलिए सर हम बात करते हैं अब प्रॉपर फॉर्मेट बना लेते हैं सबसे उपर लिखना है कम्प्यूटेशन कम्प्यूटेशन ओफ हाउस प्रॉपर्टे इंकब एच्पी इंकम लिख देता हूँ और फॉर जैसे मान लो मिस्टर एक्स और नीचे आपको लिखना है असेस्मेंट येर प्रिवियस येर वर्टेबर नेम आप लिखना चाहते हो नीचे हम वो लिख देंगे मैं बता ही देता हूँ नीचे फॉर एसेस्मेंट येर जिसको एवाई लिख सकते हो जैसे मैंने मान लिया दो हजार बाईस और तीस सर कुछ पार्ट जो मैं लिखने वाला हूँ ये वर्किंग नोट में भी जा सकता है नॉर्मल भी हो सकता है सर पार्ट क्या है सबसे पहले हम लिखते हैं MV MV को compare करते हैं FR से इन दोनों में इसे जो higher निकल के आता है यानि हमने पहले MV लिख लिया और ये roughly भी कर सकते हो इन दोनों में से जो higher निकल के आया है इसका मैंने अपनी मर्जी से एक नाम दे दिया compare करने के लिए FR नंबर वन अब आप compare करोगे FR नंबर वन और SR से इन दोनों में से देखा जाएगा lower जो इनके comparison में lower निकल के आएगा उसको बोलेंगे expected rent expected rent जो इन में से निकल के आएगा expected rent के बाद आपका इसको जिसको मैंने बोला था सर हम बोलेंगे ER अब compare स्टार्ट करेंगे हम actual rent से actual rent receive and receivable यानि A receive and receivable actual rent receive A triple R सर सवाल आता है कि इन दोनों में से क्या लोगे सर इन दोनों में से अभी फिलहाल के लिए सिखाया जा रहा है आपको जैसे जैसे सवाल बढ़ेगा तो यहाँ पे एक point active हो जाता है हमारा point active हो जाता है हमारा अगर reality में वो किराया कम ले रहा हो या reality में vacant रहा हो कुछ ऐसा situation आ जाए rule number 4 तो यहाँ पे rule number 4 income tax का एक activate होता है तो वो हम बाद में देखेंगे अभी फिलहाल के लिए higher जो higher होगा उसको बोलेंगे हम जी एवी अब आपके पास option available है sir ये वाले सारे portion जो मैंने यहाँ किये हैं आप या तो यहाँ कर लीजिए या फिर इसको कहीं भी आप working note में बाहर कर सकते हैं और जी एवी से question को start करिए समझ रहे हैं बात या तो आप यहाँ पे कर लीजिए या कहीं working note में करिए और question start करो GAV से आपकी इच्छा है तो मैं जादा से जादा question क्या करूँगा GAV से भी start कर दूँगा कई बार और कई बार इस तरीके से भी कर दूँगा ठीक है चलिए सर जी एवी के बाद हमारा original main काम start हो जाता है यह आगया जी एवी और जी एवी में से minus कर देते हैं MT MT क्या होता है municipal Texas सारे provision हम देखेंगे इसके बाद हमारा क्या आता है NAV last class में भी हाला की बताया था इसमें से minus हो जाता है 24A जो की है 30% फिर minus होता है हमारा 24B जो की है हमारा interest का इस पे कोई percentage नहीं है यह calculation सीखेंगे हम यह हमारा जो NAV आया इसमें से यह दोनों चीजे minus करने के बाद जो income निकल के आएगा यह निकल के आएगा यह होगा income from house property यह होगा income from इस प्रॉपटी इस प्रॉपटी इस प्रॉपटी इस प्रॉपटी पहले बताईए कोई दिक्कत यहां तक हर बच्चों को क्लियर है यह last class वाला ही एक्जाम पर है last class वाला ही है how many chapter have covered till now सिर्फ हमने एक basic एक हमने residential status salary cover कर लिया यह four chapter चल रहा है कह सकते हो हम deduction साथ के साथ चल रहा है इसके अंदर deduction पूरा नहीं हुआ वो chapter की requirement के इसाब से करेंगे हम यहां तक clear है last class जिन बच्चों ने देख लिया होगा उनको एकदम से clear होगा सर यह तो वही बाते हैं अब इस पर एक छोटा सा सवाल ले लेते हैं सवाल में हम सिर्फ GAV तक सीखेंगे फिर हम municipal text के concept को detail में discussion करेंगे फिर municipal text के बाद फिर दीरे दीरे हर एक section को पढ़ते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे पहले हम start कर लेते हैं क्या GAV तक चलिए आपके सामने एक सवाल है इस सवाल को करते हैं यह आपके किताब का ही सवाल है 5.1 आपकी किताब का सर कौन सी किताब है ग्रीस आहूजा इसमें 6 सवाल है और 6 के 6 सवाल करूँगा आपको डिजट दिख रहा होगा क्योंकि मैं देख पा रहा हूँ डिजट क्लियर है सब कुछ अच्छे से नजार आ रहा है ठीक है न तो 6 सवाल है 6 सवाल के 6 सवाल में पूछा गया है आपका आप बताईए 6 हाउस डैली डिटेल आर एज एंडर आपको कंप्यूट करना है ग्रॉस एन्वल वेल्यू यानि हर किसी के लिए जी ये भी बताना है तो सर ऐसे सवाल को मैं एक बार में ही निप्टाना पसंद करूँगा 6 सवाल पूछा है 6 लाइन खीच ड्रॉ कर लेंगे और एक बार में आंसर कैसे आएगा मैं बता देता हूँ वैसे अलग-अलग भी कर सकते हैं लेकिन मैं जल्दी से जल्दी इस बेसिक कंसेप्ट को सिर्फ बताना चाहता हूँ कितने होंगे आप सभी के पास हाला की किताब है तो जिनके पास किताब है जिनके पास photocopy है whatever name call करो वो वहाँ से देख सकते हैं 6 सवाल तो 6 line 1 2 3 4 5 6 सर आपके पास house number 1 H number 2 H3 H4 H5 H6 6 घर हैं 6 के 6 ये last में ऐसे ही कर हो गया extra मैं एक का निकालूँगा 3 का मैं निकालूँगा 3 आपके responsibility कहता है सर municipal value दे रहे हैं fair rent दे रहे हैं standard rent दे रहे हैं actual rent दे रहे हैं जी भी बताईए तो सबसे पहले क्या लिखेंगे municipal value सर municipal value कितना है 2 लाग इसको compare करते हैं किस से fair rent से तो सर fair rent कितने दे रहे हैं 2 चालेस इसके बाद मैंने बताया हम एक लिख लेते हैं FR number 1 comparison के लिए और बाद में ये हटा दूँगा मैं क्या आएगा higher वाला part that is through 240 higher है ना अब सर इसको compare करेंगे standard rent से तो पहले case में standard rent कहता है कि सरकार के पास कोई case नहीं गया तो standard rent क्या हो गया not applicable standard rent के बाद हमारा इन दोनों में से क्या लिया जाएगा higher तो सर not applicable कभी zero मत कर देना zero गलत सब्द है zero का मतलब court ने बोल दिया इन दोनों में से higher जो आएगा उसको नाम दिया मैंने ER ER आ जाएगा हमारा 240 ER क्या गया अब इसको compare कर लेंगे actual rent receive या receivable ज़रूरी नहीं पैसा मिला हो ना मिला हो तो उससे भी compare कर लेंगे सर सर जो की हमें पहले वाले सवाल के अंदर देखिए क्या given है पहले वाले सवाल में आप चेक करिए क्या given है तो सर पहले वाले सवाल में given है 180 तो सर इसके अंदर क्या लेंगे हम higher मैंने बताया था सर इसमें लेना है हमें higher जो ज़्यादा होगा और जो ज़्यादा होगा उसको देंगे अच्छा हाँ, सुरी, इसमें lower है, lower, lower यहां lower है, zero नहीं है ना, मैंने कहा न, lower तो sir, यहां not applicable है तो यही amount आजाएगा यह आजाएगा G, A, B G, A, B देखा जाएगा तो हर किसी का कुछ ऐसे ही रहेगा हर किसी का यहीं से निकाल देंगा G, A, B चलिए sir तो answer 240, एक का और कर लिया जाए, दूसरे का sir, क्या है 240, और क्या है हमारा 3 lakh इन दोनों में से higher, 3 lakh एक zero कम लगा, कोई बात नहीं लगा देते हैं इसके बाद फिर क्या लेंगे standard rent sir, इन दोनों में से lower, 240 अब किस से comparison चलेगा तो बताईए क्या आएगा 3 साथ, यह सरफ practice के लिए कि आपको overall आपको पता चल जाए इसमें 2 में कोई doubt sir, MB और FR में higher और जो MB FR में ठीक है चलिए sir fourth का answer भी बता दिया, बच्चों ने third का भी बता दिया, ER वाला है sir ठीक है, चलिए third का भी देख लेते हैं, 360 और 4 लाक, higher क्या है, इसके बाद, 5 लाक, क्या लेंगे, lower 4 लाक, और आपने खुद बोल दिया, मैं कमाता हूं, 4 अस्ती तो आपका जवाब होगा, चारस से, चलिए sir, अगले पे, यह था तीसरा, चौत्थे पे आजाते हैं, 4 बीस, और यह चार बीस, तो इसमें क्या करें, सेमी आ जाएगा, higher lower में कोई दिक्कत नहीं है, 4 बीस आ गया, F1, यहाँ देखिए, इसके सारे चीज़े मैंने लिखा हुआ है, अगर आपको समझ बेनार हो, तो इसके सामने है, मैं लाइन भी खीच दूँ क्या, यह समझ में आ रहा है, आ रहा है, चलिए, अब इसके बाद, चौत्थे पॉइंट के बाद, आएगा, हमारा, 3 लाग, तो आपको देखो, सवाल में, इतने कोश्चन हमने देखे न, यहाँ पर यह चार-पांस, तो आपको देखके यह अंदाजा लग जाएगा, सर इसके अंदर, तो यह हम कॉलम के अंदर, जो मैं बोल रहा था, ने, कि यहाँ करोगे, तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटीड बन सकता है, that's why यह कहीं working note में कर दो, जी यह भी से start करो, तो साफ सुतर सवाल रहेगा, थोड़ा सा, मैं इसलिए कह रहा था, बस, बाकि आप जहां भी करिये, सवाल ठीक माना जाएगा, चलिए सर, पांच नमबर, 480, पांच लाक, पांच लाक हायर आजाएगा, not applicable, तो सर यह पांच लाक ही रहेगा, और आप बोल रहे हैं सर, हम तो पांच चालिस लेते हैं, तो मैंने बोला ठीक है सर, आप अपना पांच चालिस दे जो, अब एक चीज नोटिस करिए, कई बार यहां पे लिया गया, दो चालिस, यहां पे लिया गया, तीन साथ, तो हायर वाला concept रह ये, 480 lower और actual rent कितना बोल रहा है तो answer क्या आएगा 1480 पहला सवाल आपकी किताब के अंदर भी है और जिसके पास किताब नहीं है चिंता है नहीं है सामने डिस्पले तो आपके पास हो रहा है, ठेक है किसी को दिक्कत परेशानी समस्या है किसी को All done किसी को कोई problem इस question में बताईए नहीं अगले concept पे चले यानि मैंने कहा कि मैं पहले आपको GAB तक थोड़ा सा पक्का कर दूँ इसके अंदर मैं star भी बना देता हूँ अल्दो कुछ बच्चे बोलेंगे जो मैंने बोला rule number 4 जैसे जैसे situation आएगा वैसे वैसे करेंगे पहले कराके मैं chapter का interest खतम नहीं करना चाहता बाद में आजाएगा कोई दिक्कत नहीं है चलिए sir इसके बाद हम सवाल सीखेंगे sir यह municipal text कैसे ठीक है तो municipal text एक होता है municipal value एक होता है municipal text ध्यान दीजेगा sir municipal text आप से लिया जाता है हमेशा municipal text इसलिए लिया जाता है क्यूंकि municipality department जिसे mcd बोलते है आपको facility provide करता है आपने तो घर बना लिया अब घर बनाने के बाद आपके लिये जो वहां के नाली की facility है वहां पे पानी की facility है वहां के lighting की facility है जो वहां पे कूडे वाला daily आता है ये सारा आपसे पैसे थोड़ी लेता है अगर कूडे वाला आ रहा हो या नाली आ रहा हो तो आपसे पैसे नहीं लिया जाता है इनका आपके लिए क्या है सर ये free of cost है तो इसके बदले में सरकार आपसे लेता है municipal tax अब कुछ बच्चे कह सकते हैं कुछ लोग कह सकते हमसे तो नहीं लेता जो freehold property है उनसे house tax के नाम पे वसूला जाता है जहां freehold property नहीं है तो पानी के water bill डेली की में बात कर रहा हूँ डेली में तो water bill जिस महिने आपका या जिस time पे आपके साफ सफाई हो रही होगी नाली वगेरा अगले महिने का bill उठा के देखना उसके अंदर sewer charge या house tax के नाम से अलग से वो जोड के दे देंगे आपको ठीक है तो सर यह municipal tax आपसे लिया जाता है तो आप बोलोगे सर municipal tax अगर हमसे लिया गया हम rent भी paid करें rent आया ठीक है पांच लाक रुपए rent आया आप बोलो tax दो ठीक है agree tax देंगे लेकिन हमने एक tax दे तो दिया कौन से वाला municipal tax तो सर यह मुझे माइनस करने देना चाहिए क्योंकि हम दो दो टेक्स थोड़ी दे सकते हैं हमने जो आपको municipal tax दिया इस किराय में से तो ही दिया है था तो हमें माइनस करने दो तो government ने बोला allowed आपको municipal tax आप payment करो आपको allowed होगा लेकिन कुछ शर्तों के साथ वो शर्ते क्या हैं वो शर्ते देखते हैं बोला गया सर municipal tax आपको allowed किया जाएगा सबसे पहली बात municipal tax जो allowed होगा वो होगा हमेशा paid basis पे paid basis paid basis का मतलब आप payment करोगे तभी आपको मिलेगा अभी समझ लेंगे paid basis क्या है उससे पहले government ने बोला भाईया municipal tax हम मान गए आपकी बात लेकिन आप ये बता दीजिए municipal tax जो है वो payment कौन कर रहा है आप ये बता दीजिए municipal tax payment कौन करेगा चलिए सवाल आता है municipal tax payment कौन करेगा यानि उसका पैसा कौन देगा दो ही वेक्ति दे सकते हैं या तो दे सकता है honor या तो honor दे सकता है या फिर किरायादार जिसे tenant बोलेंगे या तो honor देगा या tenant देगा या मैं simple शब्दों में लिख देता हूं rented person renter बोल देते हैं वैसे हाला कि tenant word use होता है मैं थोड़ा simple लिखना चाहता हूं renter slash tenant भी करता हूं तो सर यहां पे paid की बात हुई payment कौन कर रहा है सर honor करेगा या फिर tenant अब सबसे पहले बताओ मुझे house property tax या house property के ओपर टेक्स जो rental income है rental income किसकी मानी जाएगी मालिक की मानी जाएगी या किराइदार की मानी जाएगी मालिक की मानी जाएगी तो अब payment में government ने बोला भीया कुछ मकान मालिक बड़े चलाक होता है बलते हैं के भाईया बिजली बिल तुम भरो पानी का बिल तुम भरो house tax तुम भरो हमें बस किराया तो ऐसा होता है तो अगर मालिक भरता है तब तो हम allowed करेंगे अगर tenant या आपके renter ने payment किया हो अगर renter ने paid किया क्या paid किया sir municipal tax तो law कहता है sir आपको municipal tax का deduction नहीं मिलेगा not allowed not allowed law कहता है not allowed क्योंकि भाईया आप तो लड़ रहे थे मुझसे इस बात को लेके कि हम तो municipal tax भी paid करते हैं इसी किराय से paid करें तो भई आप तो तुम paid नहीं कर रहे तो लड़ाई जगड़ा खतम आपको पैसा इसमें minus करने नहीं दिया जाएगा लेकिन अगर honor paid करता है तो यहाँ पे condition हो सकता है sir sir क्या condition होगा honor paid करेगा simple सी बात है नहीं paid कर देगा यहाँ पे condition हो सकता है payment जब करेगा या तो honor की बात करें या तो due हो गया है but not paid not paid वो बोलता sir दे देंगे ना क्या दिक्कत है अभी बाद में देंगे तो बोलना दे देंगे हम कोई दिक्कत नहीं और आप मुझे आप बताईए income tax कब देना होता है income tax कब देना होता है sir income tax देना होता है date 31 July 31 साल 31 साथ का हर बार due date होता है income tax लेकिन financial जो income calculate करते हो वो 31 साथ का नहीं करते है 31 का करते हो तो लोने का भईया अगर आपने due किया है और आप माने लो 31 को आप income tax भरने जा रहे हो और आपने 30 तारिक को क्या करा empty paid कर दिया हम तुमें लेने नहीं देंगे deduction sir ऐसा क्यों paid तो कर दिया बोला कि आपको जो payment करना है वो payment करना है due but not paid then not allowed तो आपको allowed नहीं होगा एक हो गया आपका paid तो अगर आपने paid कर दिया तो ये भी ध्यान रखना है अगर आपने paid कर दिया तो ये भी ध्यान रखना है sir क्या ध्यान रखना है आपको paid करना है paid before due date या on मैं थोड़ा शब्द को change कर दूँ before इधर ध्यान देजे before और on 31st 3 and जो भी year होगा जिस साल के लिए computation तयार करिएगा उस साल का समझिये क्या कहना चाहता है law law कहना चाहता है कि भाईया municipal tax minus ऐसे निया आख बंद करके करने देंगे municipal tax अगर renter tenant ने payment किया हो तो not allowed honor ने paid किया है तो देखेंगे या तो due हो चुका है but not paid तब allowed नहीं है लेकिन paid करा है तो paid में भी आपको check करना है कि कभ payment किया है वो भी payment करना 31 March जिस साल का computation जिस साल का income tax 2023 का बना रहे है 2022 को तो उस साल के 31 March तक payment अगर 31 March के बाद payment करता है तो वो अगले साल में count होगा अब payment अब एक और सवाल आ जाता है payment कितना करना है अब वो payment law ने का कि payment कितना करना है हमें तो यह मतलब है आपने paid जितना किया होगा deduction दे देंगे तो sir payment अगर हम करते हैं कितना payment sir sir अगर आप payment current year का करोगे तो मिलेगा current year का अगर आप payment कर रहे हो तो मिलेगा sir मिलेगा sir अगर आप previous year का payment करोगे तो आपका due हो गया था पिछले साल आपके pocket में पैसे नहीं थे लेकिन आपने इस साल payment कर दिया क्या मिलेगा यह भी मिलेगा sir आप बार बार परेशान होते हो सरकार को next year का paid कर दिया तो next year का advance में paid कर दिया तो यह भी deduction मिलेगा यानि कहने का मतलब है sir जितना amount paid करोगे तो total amount total amount paid का deduction मिल जाएगा sir कितना भी paid करो आप एक बार में कर दो 10 साल का advance सारा deduction ले सकते हो यानि इसमें ऐसा नहीं है कि भाया इस साल का था तो भी मिलेंगे आपको deduction आप जितना payment करोगे लेकिन तारिक याद होनी चाहिए 31 मार्ज से पहले जितना मर्जी payment करो आप 31 मार्ज से पहले आपको सब का deduction मिल जाएगा कहां पे मिलेगा sir municipal tax के अंदर जाके minus करने के लिए दे दिया जाएगा तो यह सारी कहानी है यह सारी situation है जो कि आपको ध्यान रखना है एक और बात कई बार examiner चला की करेगा कि municipal tax municipal tax 20% बच्चा बोलेगा sir 20% किसका तो हमेशा याद रखिएगा यह 20% calculate होगा MV के उपर जब आपको बोल दिया जाए municipal tax 20% है 30% है 50% है तो always calculate होगा किसके उपर MV के उपर तो फटा फट से quickly एक बार मैं बता दू municipal tax क्या है यहां तक समझ में आगे आपको कोई दिक्कत है क्या